नमस्कार, आप देख रहे हैं RadNews. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह दो दिनों के बिहार दौरे पर थे। उससे पहले बिहार में दो जगहों पर हिंसा भड़की और वो दोनों जगह ऐसा था जहां उनकी जनसभा होनी थी। आज उन्होंने नवादा में जनसभा की। इस दौरान उन्होंने कहा, उनकी सरकार बनवाइए, दंगाइयों को उल्टा लटका देंगे। इसी मसले पर हम बात करने आए हैं आरजेडी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष उदय नारायण चौधरी जी से, जो हमारे साथ हैं इस वक्त। सर, दंगाइयों को उल्टा लटका देंगे, केंद्रीय गृह मंत्री ने कहा है, क्या कहना है आपका?
देखिए, भाजपा बहुत बेचैनी में है कि अगली सरकार बनेगी कि नहीं बनेगी, और इसीलिए विशेष तौर से हिंदी भाषा भाषी क्षेत्रों पर अपना निगाह लगा करके और छोटी-छोटी पार्टियों को और लोगों को तोड़ने की साजिश कर रही है। जो उनके आदत है, उनकी फितरत यही होती है। और यही मैं कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी को जो स्वप्न देख रहे हैं बिहार में सफलता का, वो सफलता नहीं मिलने वाली है। अभी गृह मंत्री की कोई भाषा होती है क्या कि उल्टा लटका देंगे? ये कोई भाषा है? इतना असंसदीय शब्द का प्रयोग करना गृह मंत्री के लिए शोभा नहीं देता है। और ये सब लक्षण है बेचैनी का अंदर से, क्योंकि एक बार उनका रैली सुपर फ्लॉप हुआ मोतिहारी में, इस बार एक रैली नहीं हो सकी सासाराम में। और मैं तो ये कहूँगा कि सासाराम की जो घटना है तनाव की, और बिहार शरीफ की जो घटना है, राज्य सरकार और प्रशासन को इसके अंदर तक जाना चाहिए और पता करना चाहिए कि किन लोगों का हाथ है। पता चल जाएगा। बिहार में रामनवमी के अवसर पर एक सुनियोजित षड्यंत्र ये हुआ है और सुनियोजित षड्यंत्र का हम जो समझते हैं थोड़ी सी समझ में कि ये तनाव बहाना है और राष्ट्रपति शासन निशाना है। बिहार में भी और वेस्ट बंगाल में भी जिस तरह से हो रहा है।
लेकिन एक बात याद रखें कि आप जितना साजिश रच लीजिए हराने के लिए, इससे भी ज़्यादा और क्या साजिश होगी। चुनावी आयोग को कैप्चर करने के लिए रातों रात इन्होंने एक एक दिन में ही रिजाइन करवाया, रिजाइन करा के चुनाव आयोग नियुक्त भी कर दिया, घोषणा कर दिया। वो तो कैसे कैसे सुप्रीम कोर्ट बधाई के पात्र है।
लेकिन सर ये लोग तो कह रहे हैं, जी आप कह रहे हैं उन पे कि षड्यंत्र है, साजिश है, दोनों जगह जो हिंसा हुई है, लेकिन ये तो कह रहे हैं कि आप लोग सरकार चलाने में नाकाम हैं और आपकी नाकामी की वजह से जो हिंसा हुई है।
यही ना आधार बनावेंगे कह के। अरे भाई, कलम भी आपके हाथ में है, कागज भी आपके हाथ में है, राज्यपाल राज्यपाल महोदय भी आप ही के द्वारा नियुक्त किए गए हैं, सब कुछ आपके हाथ में है, संसद भी आपका है, जहां किसी को बोलने नहीं देते हैं। और गलती से अगर राहुल गांधी बोलते रहते हैं कि तो उनकी आवाज़ ही नहीं लोगों को सुनने देते हैं, म्यूट कर देते हैं। ये सब तो दिखाई पड़ रहा है ना। तानाशाही का ये सब प्रतीक है और बौखलाहट का लक्षण है।
अमित शाह जी ने कहा कि 2024 में बिहार की सभी 40 की 40 सीटों और विधानसभा जो चुनाव होगा 2025 में, वो विधानसभा चुनाव के बाद उनकी सरकार होगी। क्या कहना चाहेंगे आप?
अभी उन्होंने तय कर लिया, बिहार की जनता को इसका मतलब वोट देने का मौका नहीं मिलेगा, चालीसों सीट ले लेंगे वो। इतना बढ़िया तंत्र बिछ, जाल बिछाएंगे तंत्र का कि चालीसों सीट ले लेंगे। आज चौबीस में तो ले ही लेंगे, पच्चीसों में ले लेंगे, सब सरकार बना लेंगे। मैं एक बात कहना चाहता हूं कि जब तक ये भारत का संविधान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का है, तब तक जितना भी ख्याली पुलाव बनावे, लोकतंत्र है। और लोकतंत्र में कोई चाहे कि बिना मतदाता के सहारे ही हम चालीसों सीट जीत लें, असंभव है। और मैं कहता हूं कि आप भाजपा के पास तंत्र है, लेकिन महागठबंधन और राजद के पास आम मतदाता और वोटर है, उसके सहारे हम लोग जीतेंगे।
सर जिस तरह से अमित शाह जी ने कहा कि चाचा भतीजा की जोड़ी जो है बिहार में एक प्रधानमंत्री बनना चाहता है, एक मुख्यमंत्री बनना चाहता है, लेकिन चाचा न प्रधानमंत्री बनेगा ना भतीजा मुख्यमंत्री बनेगा।
अच्छा, तो कोई अगर स्वप्न अपने कैसे वो स्वप्न देख रहे हैं कि हम जीत जाएंगे, तो वो स्वप्न देखेंगे तो बड़ा बढ़िया, उनका बेटा स्वप्न देखे तो बड़ा बढ़िया। जो उनके बेटा हैं, ये चाचा भतीजा यहाँ कह रहे हैं, और उनके बेटा जय शाह हैं, वो कोई चुनाव से बने हैं क्या बीबीसीसीएल के चेयरमैन?
कैसे बन गए? तो ये तो उनको थोड़े दिखाई देगा, ये दिखाई नहीं देगा उनको।
ये ये बताएँ सर कि आपको लगता है कि जो आ, हम हिंसा की बात करते हैं कि जो बिहार शरीफ में हिंसा हुई थी और सासाराम में, वो एक साजिश था और मतलब कहीं ना कहीं सरकार, जैसा कि आपने कहा राष्ट्रपति, तो ये आप मतलब कहते हैं कि मतलब ऐसा है?
हमको ऐसा लगता है कि उसमें से बू जो आ रही है, चूंकि इन्हीं दोनों जगह पर क्यों हुआ, बिहार शरीफ और सासाराम में तनाव क्यों पैदा हुआ?
आज डीजीपी ने भी कहा है कि कहीं ना कहीं इसमें साजिश थी, तो कोई अधिकारी जब आधिकारिक तौर पे इस तरह के बयान देते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं गड़बड़ी होती है।
इसीलिए मैं मांग करता हूं कि तत्काल जो षड्यंत्रकारी हैं उनका पहचान होकर के उनके खिलाफ कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। जो समाज में अशांति, अमन चैन को ख़त्म करना चाहते हैं, अशांति पैदा करना चाहते हैं, फिरका प्रस्त ताकत है, वो समाज को बांटना चाहते हैं, उनके विरुद्ध कार्रवाई होनी चाहिए।
एक आखिरी सवाल सर, जिस तरह से बीजेपी के तमाम नेता, खुद केंद्रीय गृह मंत्री भी इस बात को दोहरा रहे थे कि 30 साल 32 साल से बिहार में चाचा भतीजा की जोड़ी राज कर रही है, लेकिन हकीकत ये है कि कहीं ना कहीं चाचा भतीजा की जोड़ी को कहना कि राज कर रही थी गलत है, क्योंकि सत्ता में तो वही बने हुए थे। इस पे तमाम तरह के आरोप लालू यादव पे लगाना और फिर नीतीश जी पे लगाना, तो इसको कैसे आप देखते हैं?
अरे भाई, वो, वो झूठ बोलने के मशीन हैं, वो भुला जाते हैं, उनके आंख में पट्टी लगा हुआ है कि नहीं देख पाते हैं कि एनडीए की सरकार में वो भी थे पार्टनर। 2005 में जो माननीय nitish kumar की सरकार बनी उसके पार्टनर थे, हिस्सेदार न थे। 14 में अलग हुए, अब फिर सट गए, फिर हटे, फिर सटे। तो अकेले इनका कोई औकात तो बिहार में है नहीं, इसलिए वो चाहते हैं कि महागठबंधन में जो पार्टियां हैं, महागठबंधन जो ग-, का जो गठबंधन है उसमें किसी तरह से तोड़ना चाहते हैं, भ्रम फैला करके। मैं उनको बताना चाहता हूं कि महागठबंधन का जो समझौता है, राजद और जेडीयू का जो समझौता है जिसको तोड़ना चाहते हैं, ये अटूट है, ये टूटने वाला नहीं है। और जब नहीं टूटेगा, महागठबंधन सातों पार्टी एक साथ एकजुट रहेगा, तो उनका स्वप्न भी स्वप्न ही रह जाएगा और बिहार में कोई मौका उनको नहीं मिलने वाला है।
हमसे बात करने के लिए शुक्रिया सर।
बहुत बहुत धन्यवाद है रेड नेटवर्क को।
तो ये थे आरजेडी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और पूर्व विधानसभा के अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी जी, जिनका कहना था कि आखिर उन्हीं जगहों पर, उन्हीं इलाकों में हिंसा क्यों हुई जहां केंद्रीय गृह मंत्री की रैली थी। लिहाजा कहीं ना कहीं ये एक साजिश का, षड्यंत्र का हिस्सा था और इस बात की पुष्टि बिहार के डीजीपी ने भी की है। Yogesh Chakraborty, RAD news, Patna.